तो दोस्तों कैसे हूँ? हम लोगों ने gameplay number 4 में इस वाले episode में अपना playboy mention डाला था और उसमें storyline बनाई थी interior पूरा खोल लिया था उसका इसी बात है मुझे nudity वगेरा नहीं निखानी की इन सारे maps में बहुत जाना nudity होती है जो मैंने डाला उसमें भी थोड़ी बहुत है लेकिन उसको निगलेक किया जा सकता है अगर तुम लोग चाहो के nudity वगेरा हो तो इसमें से तुम लोग डाल सकते हो अगर तुम लोगों को first link को click करोगे तुम्हारे सामनी ये खुल जाएगा playboyv2.rar 71.4 MB का यहां से दोस्तों तुम लोगों ने download के बटन पर click करने है पहले ही यहां पर यहां पर यह download करेगा यह समझो के तीन से चार मिनट लगाएगा अगर तुमारा मेरी तरह internet है 20 MBPS लगावा या 2 MB पर सेकंड ल लिखाता हूं कि हम लोगों ने इसको कैसे install करना है और GTA 5 में load कैसे करना है यहां पर दोस्तों मैंने एक तरफ playboyv2 जो अपनी नई file डाली है यह रार फाइल यहां पर मैंने खोल ली है और दूसरी तरफ मैंने अपना open IV खोल ली है open IV खोलते ही दोस्तों तुम लोगों ने स सबसे पहले तुम लोगों ने आने है mods में, mods में आने के बाद में अपडेट में फिर तुम लोगों ने जाने है x64 में, फिर DLC packs में जैसे हम लोगों ने अपनी गाड़ियां आज तिब डाली है अभी हमने bikes डाली थी अपनी last video में और कुछ भी हम लोग डालते है वह सेम यह आपर यहांपर जो भी नाफर है, इसका क्या करना है, इसका क्या है तुम लोगोंने, सबसे पहले जाना है, प्ले वीटू के इस फोल्डर में, और यहांपर यह जो फोल्डर है playboy v2 का इसमें तुम लोग देख सकते हो dlc.rpf है बाइक वाले में भी मैंने complete details में समझाया था कि जिस folder में dlc.rpf होगा वो folder तुम लोग उठाओगे और dlc packs में open ID के लाकर drag and drop कर दोगे यहां पर copy paste कर दोगे और हाँ फिर से बता दूँ मेरे पास अभी भी comments में queries आ रही थी कि यह drag and drop नहीं होता drag and drop नहीं हो रहा, drag and drop नहीं हो रहा हाला कि मैंने edit mode on किया भा है फिर भी drag and drop नहीं हो रहा GTA 5 खोल के मत करना फिर से बता रहा हूँ GTA 5 खोल के मत करना यहां पर दोस्तों हम लोगों ने इसको copy paste कर दिया मैं तुम लोगों को दिखा भी देता हूँ यह आगया मेरा playboy v2 यहां पर नजर आ रहा है अब मैंने कै करना है मैंने यहांसे वापिस चले जाना है और यहां पर मैंने यहांसे ऒबापिस चले जाना है वरना तुम्हारा एडिट नहीं होगा फिर मुझे बोलते रहोगे कि नहीं हो रहा नहीं हो रहा नहीं हो रहा और यहां पर कुछ भी line, line, space, space कुछ भी alphabet वगएरा, symbol वगएरा नहीं डालना है एक space भी नहीं होना चाहिए, वरना यह error देने लग जाएगा, जैसे तुम लोगों का डेरा होगा, column डिस डिस में, XML error आ रहा है, XML parsing error आ रहा है, तो वो तुम लोगों नहीं करना, कुछ भी छेड़ खानी इसमें नहीं करनी, और सीधा सीधा तुम लोगों ने simply बिल्कुल नी सीधा जाओ, इस वज़ए से मैं तुम लोगों कोई लाइन copy paste करने का नहीं बूरूँगा, क्योंकि बहुत सारी फाइल्स में read me फाइल्स नहीं होती, तुम लोग यह सीख लो के कैसे करना है, यह जो last line है, मैं इसको copy करूंगा, सिरफ last line को path के उपर वाली, यह closing path हो रहा है इसका slash का मतलब होता है path close हो गया, यहां पर यह path open हो गया, यहां पर हम चीज़ें बीच में डाल सकते हैं, और यह path close हो गया, path closing के उपर हम लोगों ने एक नई line बनानी है, और यह जो last line है, कोई भी last line हो, इसको तुम लोगों ने सारी को select करके यहां से copy कर लेना है, यह मैं पेस्ट कर देना, यह दोस्तों मैंने इसको paste कर दिया, आप तुम भले playboy डाल लियो, या फिर तुम कोई गारी डाल लियो, या फिर तुम कोई weapon डाल लियो, कुछ भी डाल लियो, तो उसका यह जो folder होगा, जो तुमें download करने पर मिला होगा, जैसे हां पर playboy v2 था, जिसके यह तो खुल नी सकती है, लास्ट फाइल होती है, इसके folder को जो नहीं होगा, playboy underscore v2, यह सेम एस इस हमने यह दो slash के back slash के बीच में कर देना, slash हो back slash हो, जो भी हो उसके बीच में कर देना, तुम लोगों ने, सेम ऐसा ही जैसा यह बनावा है, मैं इसको as it is लिग दूँगा, play ay, boy, playboy हो गया, underscore डाला, और v2 डाल दिया, यह सेम एस इस folder का नाम मैंने बना दिया, और हम इसकी readme file देखें, उसमें भी ऐसा ही बनावा है, देख सकते हो, तो हम लोगों ने सरफ यह changes करने होते हैं, कोई भी हमने add-on चीज डालनी हो, कि हमने dlc pack में उसका folder डालना होता है, और dlc list में उसके folder का नाम बना देना होता है, ऐसे ही जैसे मैंने अब ही बनाया है, फिर मैं क्या करूँगा, मैं इसको save कर दूँगा, अब मैं अपना gta 5 खोलूँगा, और तुम लोगों को playboy mention load करके उसके interior वगएरा सारे के सारे दिखाऊंगा, तो दोस्तों मैंने अपन यह tennis के बिल्कुल साथ में tennis code बनावा है, यहाँ पर भी यहाँ पर बनावा है, यह है हमारा playboy house, यह जो नजर आ रहा है ना, यह सारा playboy house है, जो इस तरह का बनावा है, और यह हमारे घर से बिल्कुल करीब है, यह रहा हमारा घर, पीछे से हम लोग बहार निकलेंगे, और पीछे straight road पकड़ेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा playboy house, तो यहाँ पर हम लोग waypoint लगा लेते हैं, मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर इसके main gate पर waypoint लगा लेता हूँ, यहाँ पर अंदर की तरफ इसका main gate है, यह मैंने यहाँ पर लगा दिया, इसका waypoint, यह waypoint set हो ग यह जो होगता है, यह सामने होटल पर हम लोगो ने snijping वगेरा भी की थी, अगर तुम लोगो ने gameplay number 4 नहीं देखा तो gameplay number 4 जरूर देख लो, अब यार, accident हो गया, मेरा बातों बातों मैं accident हो गया, बुड़ी तरह से मैं गारी से ठुग गया, खेर दोस्तों यह देख सकते हो हम लोग playboy house के पास आ चुके हैं, अब इसका interior का जो entrance है, वो वहाँ से है, एक निटो को मैं तुम लोगों को दिखा भी देता हूँ, यहां से ही आ गया इसका दर्वाजा, यहां से हम लोग अंदर जा सकते हैं, एक निटो को मैं तुम लोगों को अंदर जा कर दिखा देता तो basically यह इसका पीछवाला दर्वाजा, यहां से तुम लोग अंदर जा सकते हो, यहां से हम लोग एंटर कर सकते हैं, यह दर्वाजा खुल गया है, इसके इलावा दोस्तों इसका दूसरा दर्वाजा जो हो वहां की तरफ है, यह front door है, यह front है, यह back है, वो मुझे काफी मज़दार होगा, उसमें यह समझो के जो फस चुके न हम लोग, वो बचने की पूरी कोशिश करेंगे, यहां पर यह समझो के basement बनी गी है, इसके इलावा तुम लोग वापस उपर जाओगे, तो घर में और भी rooms वगयरा है, वो भी तुम लोगों को दिखा देता हू तो इसके interior में यह जो है, यह तुम लोगों को टॉलेट भी दिखा देता हूँ, यह देख सकते हैं तुम लोग अंदर जाकर यह टॉलेट सारा बनावा है, टॉलेट के बाद घर के अंदर हम लोग जाएं, तो यहां पर तुम लोगों को मैं दिखा देता हूँ, यहां पर है किचं और अपना dining room वगैरा यह जो यह जो एली है, यहां पर यह dining room और kitchen पगैरा बनावा ऐसके लावागा किचन से साम First जाएं तो हमारा जो ये समझो के जिदर हमें टोनी ने लास टाइम पकड़ दिया था जो आफिस था वो यह और टोनी ने यहां पकड़के बिठा लिया था गंज वगएरा हमारे सर पे लग दी थी तो गेंप्ले फाइब में देखो हम लोग बच पाते हैं के निदी बच पात एक मिनट को वो जो हिस्सा है उसमें भी रूम्स वगेरा बने वें तो तुम लोग ये सारा घर वगेरा एक्स्प्लोर कर सकते हो और ये समझो के इसमें थोड़ा बहुत इदर उदर लोग भी घूम रहे होते हैं जैसी तुम लोग बाहर निकलोगे तो भी लोग नजर का अब दोस्तों अगर तुम लोगों को कोई भी मसला आता है कोई बी सिच्वेशन में फश जाते हो तो तुम लोगों ने सिंप्ली कॉमेंट कर देना है और का मैं हमेशी के तरव लोगों को लाजमी जवाब दूगा और तुम लोगों के प्राब्लम को सॉल्फ करने की दिखता तुम लोगों ने देखा होगा 2-3,000 views ही आते हैं तो थोड़ा like कर दिया करो यार video को like करना लाजमी बनता है अगर तुम लोग वीडियो पर आई हो एक minute भी तुम लोगों ने देखा तो please like कर दिया करो इसके लावा दोसतो gameplay number 4 की video यार लाजमी देखना हो सकता है आगे स्टोरी में क्या क्या लेकर आओं continue क्या क्या कर